हेलो दोस्तों, ABC COACHING YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में लेकर आए हैं दसवीं कक्षा के साइंस के objective question जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो विद्यार्थी इस वर्ष बोर्ड परीक्षा देने वाले हैं तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें। आपको बता दें कि प्रकाश के परावर्तन तथा अपवर्तन चैप्टर का ये objective question है। तो चलिए, जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चलिए क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, प्रकाश की किरण गमन करती है। तो ऑप्शन है ए सीधी रेखा में, बी टेढ़ी रेखा में, सी किसी भी दिशा में, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ए नंबर, ऑप्शन ए, जो सीधी रेखा में। ठीक है, अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है कि निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है। तो ऑप्शन में है ए तीन गुणा दस पावर माइनस आठ मीटर प्रति सेकेंड, बी तीन गुणा दस पर पावर आठ मीटर प्रति सेकेंड, सी तीन गुणा दस पर पावर आठ किलोमीटर प्रति सेकेंड, डी तीन गुणा दस पर पावर आठ मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका बी नंबर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। प्रकाश का वेग न्यूनतम होता है, प्रकाश का वेग न्यूनतम होता है तो ए निर्वात में, बी जल में, सी वायु में, डी कांच में। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका डी नंबर, ऑप्शन डी, क्योंकि प्रकाश का जो वेग होता है वो कांच में ही न्यूनतम होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि मोटर गाड़ी की चाल किस सामने लगा रहता है। देखिएगा, मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा रहता है। ए समतल दर्पण, बी उत्तल दर्पण, सी अवतल दर्पण, डी गोली दर्पण। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका उत्तल दर्पण। ठीक है, अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगली क्वेश्चन है, गोली दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की ए आधी होती है, बी दुगुनी होती है, सी तिगुनी होती है, डी चौथाई होती है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ए नंबर, क्योंकि गोली दर्पण की फोकस दूरी का और वक्रता त्रिज्या में जो संबंध होता है, फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या की क्या होती है, आधी होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि हजामत बनाने के लिए व्यवहार किया जाता है। ए उत्तल दर्पण, बी अवतल दर्पण, सी समतल दर्पण, डी गोली दर्पण। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका अवतल दर्पण। ठीक है, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। वाहनों के हेडलाइट में किसका प्रयोग होता है? ए समतल दर्पण, बी उत्तल दर्पण, सी अवतल दर्पण, डी उत्तल लेंस। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अवतल लेंस। ठीक है, सी नंबर आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, वाहनों के पार्श्व दृश्य दर्पण में उपयोग होता है। आपको बता दें कि पार्श्व दृश्य पार्श्व दृश्य दर्पण जो होता है वो साइड मिरर को कहा जाता है, जो वाहनों के चालक के बगल में होता है, साइड में लगा रहता है, जो एक मिरर लगा रहता है उसे हम साइड मिरर कहते हैं। उसमें चलेगा तो कौन सा दर्पण का उपयोग किया जाता है वही बताना है। तो ऑप्शन में है ए उत्तल दर्पण, बी उत्तल लेंस, सी अवतल लेंस, डी अवतल दर्पण। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ए नंबर, क्योंकि उत्तल दर्पण होता है। अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। समतल दर्पण की फोकस दूरी क्या है? ए शून्य, बी अनंत, सी दो गुना फोकस, डी दो गुना वक्रता त्रिज्या। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अनंत, क्योंकि फोकस दूरी अनंत होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, परावर्तन का नियम कौन सा दर्पण में लागू होता है? ए समतल, बी अवतल, सी उत्तल और डी सभी में। जो इसका सही आंसर हो जाएगा ये डी ऑप्शन, यानी सभी में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि जब प्रकाश वायु में कांच में रह जाता है तो तरंग ए तरंग दैर्ध्य बढ़ता है, बी तरंग दैर्ध्य घटता है, सी आकृति बढ़ती है, डी कुछ नहीं बदलता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा बी नंबर, तरंग दैर्ध्य घटता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि समतल द्वारा बना प्रतिबिंब होता है, ए वास्तविक, बी काल्पनिक, सी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा काल्पनिक। ठीक है, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है कि लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक है, A dioptre, B lumen, C lux, lux, D joule. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा A number, option A dioptre. ठीक है, अगला क्वेश्चन है उत्तल लेंस के सामने एक बीम को फोकस और प्रकाश केंद्र के बीच रखा जाता है तो प्रतिबिंब ए काल्पनिक और आवर्धित बनती है, बी वास्तविक और आवर्धित बनती है, सी वास्तविक और छोटा बनता है, डी काल्पनिक और छोटा बनता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका ए नंबर हो जाएगा, काल्पनिक और आवर्धित बनता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किसी लेंस की क्षमता माइनस एक दशमलव पाँच डायप्टर हो तो उसकी फोकस दूरी होती है ए माइनस पंद्रह मीटर, बी माइनस छियासठ दशमलव छः मीटर, सी माइनस छियासठ दशमलव छः सेंटीमीटर, डी एक सौ सेंटीमीटर। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका सी नंबर हो जाएगा, माइनस छियासठ दशमलव छः सेंटीमीटर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि प्रकाश के किरणों के समूह को कहते हैं, तो आपका ऑप्शन में है ए प्रकाश स्रोत, बी किरण पुंज, सी प्रदीप्त, डी परिकिरण। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका बी नंबर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन जो है आपका है कि एक अवतल दर्पण की में वक्रता त्रिज्या आर तथा फोकस दूरी एफ के बीच संबंध है। तो आपको यहाँ पे संबंध बताना है। दिया है ऑप्शन में एफ ए एफ बराबर टू आर, बी एफ बराबर आर, सी एफ बराबर आर बटा टू और डी एफ बराबर आर बटा फोर। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका सी नंबर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
कहता है उत्तल लेंस की क्षमता है, तो ए ऋणात्मक, बी धनात्मक, सी ए और बी दोनों, डी कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा बी धनात्मक होती है। ठीक है, अब है अगला क्वेश्चन है कि अवतल लेंस की क्षमता होती है, तो अवतल लेंस की क्षमता है, ऑप्शन में दिया हुआ है कि ए ऋणात्मक, बी धनात्मक, सी ए और बी दोनों, डी कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ए नंबर ऋणात्मक। ठीक है, अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। उत्तल लेंस को कहते हैं ए अभिसारी लेंस, बी अपसारी लेंस, सी अभिसारी दर्पण, डी अभिसारी अपसारी दर्पण। तो आपका ए नंबर आंसर हो जाएगा, इसका सही आंसर जो होगा ए नंबर हो जाएगा अभिसारी लेंस। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि अवतल लेंस को कहते हैं ए अभिसारी लेंस, बी अपसारी लेंस, सी अभिसारी दर्पण, डी अपसारी दर्पण। तो अवतल लेंस को क्या कहते हैं, इसका सही ऑप्शन आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अपसारी लेंस। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि किस दर्पण से हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है? ए समतल, बी उत्तल, सी अवतल, सी डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो सी नंबर आंसर हो जाएगा इसका अवतल दर्पण। ठीक है, अवतल से क्या होता है, अवतल दर्पण से हमेशा छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है किसी भी वस्तु का। ठीक है, अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम हैं? तो ऑप्शन में है एक, ए एक, बी दो, सी तीन और डी चार। तो इसका आपको बता दें कि प्रकाश के जो परावर्तन के नियम होते हैं वो दो होते हैं, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दो होते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कहता है छब्बीस नंबर, फोटोग्राफ कैमरे का अभिदृश्य होता है। तो अभिदृश्य होता है तो ऑप्शन नंबर है ए अवतल लेंस, बी उत्तल लेंस, सी उत्तल दर्पण, डी अवतल दर्पण। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका उत्तल लेंस, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है यदि 10 सेंटीमीटर अवतल दर्पण की फोकस दूरी हो तो वक्रता त्रिज्या होगी। तो इसकी जो वक्रता त्रिज्या होगी तो ऑप्शन में इसमें दिया है ए दस सेंटीमीटर, बी बीस सेंटीमीटर, सी पाँच सेंटीमीटर और डी एक सौ सेंटीमीटर। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, बीस सेंटीमीटर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि अट्ठाईस नंबर है, सरल सूक्ष्मदर्शी में किसका उपयोग होता है? तो ऑप्शन ए अवतल दर्पण, बी उत्तल दर्पण, सी अवतल लेंस, डी उत्तल लेंस। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उत्तल लेंस। ठीक है, अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कहता है प्रका परावर्तन के नियम से निर्धारित होता है। ए आपतन कोण बराबर परावर्तन कोण, बी आपतन कोण बड़ा है परावर्तन कोण से, सी आपतन कोण छोटा है परावर्तन कोण से, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ए नंबर, आपतन कोण आई बराबर परावर्तन कोण आर. ठीक है, अगला क्वेश्चन है और इस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से सबसे लास्ट क्वेश्चन है ये objective question का तीसवा नंबर, हीरे का अपवर्तनांक होता है, तो ऑप्शन में है चौबीस दशमलव दो, बी दो दशमलव चार दो, सी जीरो दशमलव दो चार, डी जीरो सॉरी दो दशमलव जीरो चार दो। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका बी नंबर हो जाएगा। उम्मीद है कि इस जितने भी objective question ये आ, बताए जा रहे हैं ये सारे आपकी इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है, आप इसे रट लें। और आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आगे की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। चलिए दोस्तों, वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।